Hello everyone, Indian judicial service में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग General Science पार्ट 1.2, ये इसमें हम लोग जो है Physics यानी भौतिक विज्ञान से संबंधित 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। यह वीडियो इस श्रृंखला का दूसरा वीडियो है। इससे पूर्व का पहले वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो वो पीडीएफ फाइल भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक के द्वारा आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर ये पीडीएफ फाइल भी अवेलेबल हो जाएगी। चलिए यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, पारिस्थितिक दबाव एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या है? देखिए एटॉमिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर की जो इकाई है उसे बार कहते हैं। ये जो बार है ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर की को नापने की इकाई है। देखिए नॉट जो होती है वो स्पीड, जो जहाज़ों में समुद्र जहाज़ होते हैं उनकी स्पीड को नापने के लिए नॉट का उपयोग किया जाता है। ओम जो है ये विद्युत धारा में रजिस्टिविटी का काम करती है और जूल जो है वो ऊष्मा और इन सब चीज़ों के लिए काम इसकी इकाई है। तो हमारा हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए बार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो जो मैनोमीटर है, ये मैनोमीटर है, इसके द्वारा जो है गैसों का दाब यानी गैसों के दाब की जो है माप की जाती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, सुमेलित कीजिए। तो देखते हैं यहाँ पे, तो पहला है यहाँ पे जूल। तो जूल के द्वारा हम लोग किसको नाप सकते हैं? जूल के द्वारा हम लोग यहाँ पर कार्य नापते हैं, तो जूल का हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर 3। एम्पियर, एम्पियर जो होता है इसके द्वारा जो है धारा यानी जो विद्युत धारा होती है उसको नापने के लिए एम्पियर का उपयोग होता है। देखा होगा आपने अक्सर घरों में जो सॉकेट लगे होते हैं बिजली के, 6 एम्पियर, 15 एम्पियर, 14 इस तरह के जो है उसमें दिया रहता है। तो ये हो जाएगा 1। और यहाँ पर वाट है, तो वाट जो है वो होता है सामर्थ्य के लिए, तो यहाँ पर वाट का हो जाएगा 2। और नेक्स्ट है वोल्ट, तो वोल्ट जो होता है ये होता है विभवांतर के लिए, तो ये हो जाएगा 4। और जो कैलोरी है वो होती है ऊष्मा के लिए, तो ये हो जाएगा 5। तो मैच कर लेते हैं हम लोग, तो 3 1 2 4 5, तो 3 1 2 4 5, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, एम्पियर मापने की इकाई है। देखिए एम्पियर जो होता है ए से शो किया जाता है, 6 एम्पियर, 4 एम्पियर इस तरह से। तो एम्पियर जो होता है वो मापने की इकाई होता है विद्युत धारा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र। तो ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला जो यंत्र होता है वो होता है ऑडियोमीटर। तो ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? ऑडियोमीटर। तो हमारा आंसर हो जाएगा option D. Question number 31, megawatt बिजली के मापने की इकाई है जो। तो देखिए मेगावाट जो पावर स्टेशन होते हैं वहाँ पर लिखा जाता है इतने 450 मेगावाट, 750 मेगावाट के पावर जो स्टेशन स्थापित किए गए सरकार के द्वारा। तो जो मेगावाट होते हैं बिजली की मापने की इकाई जो वो उत्पादित की जाती है, यानी जो पावर हाउसेस में चाहे वो थर्मल हो, हाइड्रो हो या फिर एटॉमिक हो, उनमें जो विद्युत उत्पादित की जाती है उसकी मापने की इकाई जो होती है वो मेगावाट होती है। ये उपभोग, बचत की और ट्रांसमिशन की नहीं होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी उत्पत्ति की जाती है मेगावाट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित में से किसमें एक्स रे, निम्नलिखित में से किसने एक्स रे किरणों का आविष्कार किया? तो एक्स रे किस किरणों का जो आविष्कार है वो किया था रॉन्टजन ने। तो रॉन्टजन ने एक्स रे किरणों का आविष्कार किया, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 33, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो जो महासागर में जो वस्तुएं डूब जाती हैं या जहाज डूब जाते हैं तो उन्हें खोजने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो उन्हें फिर जो खोजने के लिए सोनार, सोनार यंत्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखते हैं पहले यहाँ पे, पहला है एनिमोमीटर। एनिमोमीटर जो होता है ये वायु की चाल के लिए होता है, ये बिल्कुल सही। आपने देखा होगा कई जगह ऊंचाई पे ऐसे कटोरी टाइप की बनी रहती हैं कई, और ये घूमती रहती हैं, वो जितनी तेज़ घूमती हैं उतनी तेज़ वायु प्रवाहित होती है, तो वायु की चाल के लिए होता है एमिनोमीटर। नेक्स्ट यहाँ पे अमीटर, अमीटर आपने अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, अमीटर जो होता है विद्युत धारा के लिए होता है, ये दोनों ही बिल्कुल सही है। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन सी में टैकियोमीटर, तो जो टैकियोमीटर है ये, ये दावांतर यहाँ लिखा हुआ ये गलत है, क्योंकि दावांतर के लिए जो होता है ये होता है मोनोमीटर, मैनोमीटर जो है वो दावांतर के लिए उपयोग में लाया जाता है मैनोमीटर। तो यहाँ पर दावांतर के लिए मैनोमीटर होता है, ना कि टैकियोमीटर। टैकोमीटर क्या करता है, ये जो होता है सर्वे करने के लिए होता है, जैसे ऊंची नीची जगहें होती हैं तो उसमें कोई वस्तु उस स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने में कितना डिस्टेंस कवर करती है, इस चीज़ के सर्वे करने के लिए टैकियोमीटर का उपयोग होता है। तो और यहाँ पर लास्ट ऑप्शन है पायरोमीटर, पायरोमीटर उच्च ताप के लिए होता है, बिल्कुल सही। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर सुमेलित नहीं है तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टैकियोमीटर, दावांतर ये नहीं हो, क्योंकि दावांतर के लिए हम लोग मैनोमीटर का उपयोग करते हैं, तो आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं question number thirty five, Chandra X ray दूरबीन, यानी चंद्रा एक्स रे एक दूरबीन का नाम है, किस वैज्ञानिक के सम्मान में रखा गया? तो जो चंद्रा एक्स रे दूरबीन है इसका नाम जो है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर के नाम पर रखा गया, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 36, वायुमंडल की अपेक्षित आर्द्रता मापी जाती है। तो जो वायुमंडल की अपेक्षित आर्द्रता होती है ये हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। तो वायुमंडल की कौन सी आर्द्रता, ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहा जाता है इसको, यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी अपेक्षित आर्द्रता है, ये हाइग्रोमीटर के द्वारा नापी जाती है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 37, सूर्य के किरणों की तीव्रता, यानी सूर्य की जो किरणें होती हैं उसकी तीव्रता नापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग में लाया जाता है? तो सूर्य, सूर्य की किरणों की तीव्रता नापने के लिए जो है ये एक्सिनोमीटर उपकरण उपयोग में लाया जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, वायुमंडलीय दाब को मापने में यंत्र का उपयोग किया जाता है। तो वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए जो यंत्र का उपयोग किया जाता है वो कौन सा यंत्र होता है? बैरोमीटर। तो वायुमंडलीय दाब में बैरोमीटर जो है ये उसको दाब को मापने के लिए उपयोग किया जाता है। देखिए जब बैरोमीटर में वायु दाब कम होता है तो इस, ये किस चीज़ का संकेतक होता है? ये तूफान आने का संकेतक होता है। जब वायु दाब कम हो जाता है तो तूफान आने का संकेत होता है। तो अगर अचानक से बैरोमीटर नीचे चला जाता है इसका पारा, तो ये तूफान आने का संकेतक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? देखिए सिस्मोग्राफ जो होता है ये रिकॉर्ड करता है भूकंप को, यानी भूचाल के लिए। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। और इसमें जो स्केल होता है वो कौन सी होता है स्केल? रिक्टर स्केल इसमें यूज किया जाता है। देखिए सिस्मोग्राफ एक इंस्ट्रूमेंट है और उसमें जो मेजरमेंट की यूनिट होती है वो रिक्टर स्केल होती है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। तो वायुमंडलीय दाब जो है किसके द्वारा मापा जाता है? तो ये मापा जाता है बैरोमीटर के द्वारा। अभी हम लोगों ने इसी प्रश्न को देखा था, तो बैरोमीटर सेम क्वेश्चन है। तो वायुमंडलीय दाब बैरोमीटर के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जा सकता है। तो देखिए दूध का अपेक्षित जो घनत्व होता है ये लैक्टोमीटर के द्वारा ज्ञात किया जाता है। लैक्टो मतलब दूध और उसके घनत्व को नापने के लिए, यानी दूध की जो क्वालिटी होती है उसको नापने के लिए लैक्टोमीटर का उपयोग होता है। यहाँ देखिए हाइग्रोमीटर दिया हुआ है, ब्यूट्रोमीटर दिया हुआ है, और नेक्स्ट देख लेते हैं, ये ऑप्शन सी में देखिए लैक्टोमीटर दिया और थर्मामीटर दिया। तो सभी लोग जानते हैं थर्मामीटर किस लिए प्रयोग होता है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option C lactometer. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, सूची एक को सूची दो से मिलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर, उत्तर का चयन कीजिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे, देखिए पहला है यहाँ पर स्टेथोस्कोप। देखिए स्टेथोस्कोप जो होता है ये हृदय की ध्वनियों को, यानी हृदय की गति और ध्वनि है उसको सुनने में काम आता है। देखा होगा डॉक्टर लोग जो हैं दो पाइप सी रहती है, नीचे जो है गोल सा सिक्का सा रहता है उसको हृदय पे लगाते हैं और वो पाइप जो है कान में लगाते हैं जिससे कि हृदय की आवाज़ सुनते हैं, धड़कन सुनते हैं हृदय की। तो यहाँ पे हो जाएगा ए का तीन, तो इसके लिए योग्य उस इंस्ट्रूमेंट को कहा जाता है स्टेथोस्कोप। अगला है यहाँ पे स्फिग्नोमीटर। तो स्फिग्नोमीटर जो होता है ये रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर को नापने की एक मशीन होती है, तो स्फिग्नोमीटर कहा जाता है इसको। तो यहाँ पे हो जाएगा फोर। ठीक है, आपने देखा होगा पहले एक पट्टी सी आपके हाथों में बांधी जाती है, यानी व्यक्ति के हाथों में पट्टी बांधने के बाद उसमें से एक पाइप निकला हुआ होता है और एक मीटर से वो कनेक्ट होती है। और पहले क्या होता था, एक बॉल टाइप की रहती है जिसे दबाने से एयर प्रेशर डेवलप होता था, तो उसमें एयर हवा भरती थी और फिर जो प्रेशर जब डेवलप हो जाता था तो उसी के थ्रू जो मीटर होता था उसमें वो आपका रक्तचाप यानी यानी ब्लड प्रेशर शो करता था। तो ये कौन सा यंत्र होता है? ये स्फिग्मोमीटर यंत्र होता है।
अगला है ऑप्शन सी कैरेटोमीटर। देखिए सोने की जो शुद्धता होती है वो कैरेट में नापी जाती है और सबसे शुद्ध जो सोना होता है वो 24 कैरेट का सोना होता है। तो जो कैरेटोमीटर सोने की शुद्धता हाँ पता करने के लिए यूज किया, तो यहाँ पर हो जाएगा सी का दो। लास्ट है यहाँ पे लक्स मीटर, जो लक्स मीटर बचा है यहाँ पे लग प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए लक्स मीटर उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा वन। तो हमारा आंसर हो जाएगा थ्री फोर टू वन। देख लेते हैं यहाँ पे थ्री फोर टू वन, तो यहाँ पर देखिए सी है थ्री फोर टू वन, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, रक्त दाब को मापने का यंत्र का नाम क्या? अभी हम लोगों ने इस पर बात की थी, स्फिग्मोमीटर जो होता है ये ब्लड प्रेशर को नापने का यंत्र है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे कहते हैं, उसे कहते हैं लेक्स मीटर। प्रकाश की तीव्रता को नापने वाले यंत्र को लेक्स मीटर कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा option C. Next question, question number forty five, radar उपयोग में आता है। तो देखिए रडार जो होता है ये उपयोग में आता है और ये किस कौन सी ध्वनियों को उपयोग में लाता है? तो देखिए रडार जो होता है ये रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने के लिए। तो देखिए यहाँ दो चीज़ों का ज्ञान होता है, पहला रडार उपयोग में आता है, तो रडार किस लिए आता है? वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में। और दूसरी चीज़ है ये किस टेक्नोलॉजी को यूज करता है, किन तरंगों को यूज करता है? तो ये रेडियो तरंगों को यूज करता है। देखिए जो चमगादड़ होते हैं वो भी रेडियो तरंगों को यूज करके वस्तुओं की स्थिति को पता करते हैं, उसी के द्वारा वो लोग उड़ते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और रडार का ही उपयोग जो होता है वो जहाज़ों में, जेट फाइटर्स में किया जाता है। जेट फाइटर्स को पता लगाने में जो है रडार का ही प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और सही उत्तर नीचे दिए गए कूट के चयन कीजिए। देखिए पहले देखते हैं यहाँ पे सूची वन है, ये सूची टू। सूची वन में जो है उपकरण और यंत्र दिए गए, सूची टू जो है इसमें मापन की दी गई राशि दी गई, यानी यूनिट की बात की गई यहाँ पे। देखते हैं पहला यहाँ पे अमीटर, तो जो अमीटर होता है ये किसमें उपयोग किया जाता है? तो अमीटर जो होता है ये धारा के लिए उपयोग किया जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पर इसका थ्री हो जाएगा। हाइग्रोमीटर, तो हाइग्रोमीटर जो होता है ये किस लिए उपयोग में आता है? तो हाइग्रोमीटर जो है ये सापेक्षित आर्द्रता यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी के लिए उपयोग में आता है, तो इसका हो जाएगा चार। स्प्रिंग तुला, देखा होगा आपने कि स्प्रिंग जैसी रहती है, जब हम लोग गैस में सिलेंडर भराते हैं या और वस्तुओं को नापने के लिए छोटी सी मशीन आती है, उसमें छोटा मीटर लगा रहता है, खींचिए उससे और उसमें नीचे वस्तु को टांग दिया जाता है, तो वो स्प्रिंग मीटर कहा जाता है, यानी स्प्रिंग तुला होता है। तो वो क्या करता है, भार, वस्तुओं के भार को नापता है। तो यहाँ हो जाएगा टू। लास्ट है यहाँ पे बैरोमीटर, तो बैरोमीटर जो होता है ये दाब को नापने के लिए होता है, तो ये हो जाएगा वन। अब देख लेते हैं आंसर थ्री फोर टू वन, तो ये हो जाएगा हमारा option B three four two one. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, रिक्टर पैमाना मापने के लिए प्रयोग होता है। देखिए जो रिक्टर पैमाना अभी हम लोगों ने बात की थी इस पर, तो जो रिक्टर पैमाना है ये मापने के लिए होता है भूकंपीय लहरों का आयामन के लिए, आयाम के लिए। तो भूकंपीय लहरें जो होती है उनको नापने के लिए रिक्टर पैमाने का जो है उपयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं।
तो अच्छा देखिए भूकंपीय लहरें कितनी लहरें होती हैं? देखिए भूकंपीय लहरें होती हैं, तीन प्रकार की लहरें होती हैं। एक होती है पी यानी प्राइमरी वेव्स होती हैं, इनकी स्पीड ये तीनों जगह पे चल लेती हैं, यानी सॉलिड लिक्विड और गैस तीनों में चलती है। एक होती है एस वेव्स, और ये जो होती हैं ये जो है सॉलिड और जो है लिक्विड में चल लेती हैं और गैस में नहीं चल पाती है। और दूसरा होती है एल वेव, तो जो एल वेव होती है ये सतह पर चलती है, सबसे खतरनाक वेव यही होती है, इसी वेव के कारण जो है सबसे ज़्यादा हानि होती है। इन वेव्स के कारण हम लोग जो पृथ्वी है उसकी आंतरिक संरचना के बारे में भी पता लगा सकते हैं। इसी को सेकेंडरी वेव कहते हैं, इसे लॉन्गी यानी लॉन्गिट्यूड वेव होती है ये, और ये वाली जो है प्राइमरी वेव्स होती है। तो ये भूकंपीय तरंगे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखते हैं यहाँ पे, देखिए पहला है सेल्सियस ताप मापने के लिए, सेल्सियस है, फ़ारेनहाइट है, ये सब केल्विन है, ये सब यूनिट है ताप के लिए। दूसरा यहाँ पे किलोवाट जो होता है ये विद्युत के लिए बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। अगला है आर एच गुणांक यानी आर एच फैक्टर जिसको कहते हैं, ये भी सही है रक्त के लिए, ये तीनों ही सही हो जाते हैं। लास्ट बचता है रिक्टर पैमाना आर्द्रता, ये नहीं होगा यहाँ पे, तो रिक्टर क्योंकि इसके लिए हाइग्रोमीटर उपयोग किया जाता है और आर्द्रता के लिए, तो ये रिक्टर पैमाना जो होता है ये भूकंपीय तरंगों के लिए होता है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, तो सुमेलित नहीं है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 तो देखते हैं। तो 49 कहता है यहाँ पर सुमेलित कीजिए, तो भूकंप के लिए देखिए सिस्मोग्राफ एकदम सही है, यहाँ पे भूकंपीय तरंगें जो होती हैं वो सिस्मोग्राफ में शो की जाती हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा है देखिए ऊंचाई, ऊंचाई जो होता है ये शो किया जाता है अल्टीमीटर में, जो अल्टीमीटर होता है वो ऊंचाई को शो करता है। कौन सा मीटर शो करता है यहाँ पे? अल्टीमीटर, अल्टीमीटर जो है वो ऊंचाई को शो करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। और जो विद्युत धारा है, तो विद्युत धारा जो होती है वो अमीटर में शो करती है। अमीटर किसमें है देख लेते हैं थोड़ा सा। अल्टीमीटर देखिए 3 में है और प्रतिरोध जो है ओम में, तो यानी इसका तो 4 हो जाएगा। और देख लेते हैं फिर से यहाँ पे पीछे, हम्म, और ये अल्टीमीटर जो था वो ये, ये देखिए ए का 2 हो जाएगा और ऊंचाई जो है अल्टीमीटर यानी ये 3 हो जाएगा और लास्ट जो है सी का जो है 1 हो जाएगा। तो हमारा आंसर बन जाएगा आ, यहाँ पर 2 3 1 4, तो यहाँ पे हो जाएगा 2 3 2 3 1 4, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 50, फाइनल क्वेश्चन इस वीडियो का। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो जो वस्तु की मात्रा जो होती है उसको अगर आप परिवर्तित कर देंगे तो क्या चीज़ जो है अपरिवर्तित रहेगी? तो यहाँ पर मात्रा से उसके घनत्व में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो ये अपरिवर्तित रहेगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अगले 25 क्वेश्चनों पर जो है चर्चा करेंगे। अगर भी ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर दबा दीजिए, जिससे आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।